पता नहीं दिन भर फोन पर किसके किसके साथ लगी रहती है। अजीब अजीब सी आ ऊ की आवाजें निकालती रहती है। किससे किससे बातें करती रहती है। ये दो टके की लड़की है, दो टके की।
तो दोस्तों, कुकू की web series Sajni episode 1 में हमने देखा कि नीलू अपने कमरे में बैठकर अपने बॉयफ्रेंड से गंदी बातें कर रही होती है और उसकी सास उसकी सारी बातें दरवाजे के बाहर खड़े रहकर सुन रही होती है। नीलू कमरे के अंदर बैठकर ऊ आ की आवाजें करती है तो उसके सास को लगता है कि अंदर कुछ गड़बड़ है, इसलिए उसकी सास जोर जोर से दरवाजा खटखटाती है और नीलू डर के मारे दरवाजा खोलती है। जैसे ही नीलू दरवाजा खोलती है तो उसकी सास पूछती है कि तू अंदर कमरे में किसके साथ मुंह काला कर रही थी, पर नीलू कहती है मैं तो यूट्यूब पर वीडियो देख रही थी और उन दोनों का झगड़ा हो जाता है और गुस्से से नीलू अपना दरवाजा बंद कर देती है और कमरे के अंदर बैठ जाती है। और नीलू की सास नीलू से कहती है रुक, मेरे बेटे को ऑफिस से आने दे, फिर तेरे सारे कांड उसे बताती हूँ। और उसके बाद क्या होता है अब हम एपिसोड 2 में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं एपिसोड 2 की स्टोरी। एपिसोड 2 में दिखाया गया है कि नीलू अपने पति को फोन करती है और अपने पति से कहती है कि तुम्हारी माँ जबरदस्ती मुझसे झगड़ा कर रही है, मैं अपने कमरे में हॉट वीडियोस देख रही थी ताकि तुम ऑफिस से आने के बाद मैं तुम्हारा मूड बना सकूं, पर तुम्हारी माँ मेरी प्राइवेसी का कुछ भी ख्याल नहीं करती। वो चुपके से मेरे कमरे के बाहर दरवाजे पर कान रखकर मेरी बातें सुनती है। मैं जो वो हॉट वीडियो देख रही थी उसके अंदर ऊ आ की आवाजें आ रही थी, तो तुम्हारी माँ कह रही है कि मैं किसी गैर मर्द के साथ कमरे में मजे कर रही हूँ और वो मुझ पर झूठा इल्जाम लगा रही है। मैं बहुत तंग आ गई हूँ तुम्हारे माँ की इन हरकतों से, अब मुझसे और ज्यादा नहीं सहा जाता। तुम जल्दी से घर पर आओ और आज ही फाइनल डिसीजन लो, मैं तुम्हारे माँ के साथ अब नहीं रह सकती। ये सुनकर सुमित बहुत टेंशन में आ जाता है और कहता है ठीक है, मैं घर पर आता हूँ और मैं आने के बाद हम बात करेंगे। उसकी ये बातें सुनकर राहुल उसे पूछता है कि क्या हुआ सुमित, तू इतना परेशान क्यों है? जब भी तू भाभी से फोन पर बात करता है तो तू ऐसे ही परेशान हो जाता है, आखिर बात क्या है मुझे बता। तो सुमित राहुल से कहता है कुछ नहीं यार, मेरे हथियार में प्रॉब्लम है, इसलिए मेरी बीवी लफड़े करती है और घर में झगड़े होते हैं। तो राहुल सुमित से कहता है इसमें टेंशन लेने वाली कौन सी बात है, देख तूने नई गाड़ी खरीदी थी और एक महीने तक तूने वो गाड़ी नहीं चलाई, तो तेरे दोस्तों ने तेरी गाड़ी चलाई तो तुझे बुरा लगा क्या? तो सुमित कहता है नहीं। तो राहुल कहता है एग्जैक्टली, वैसे ही तेरी शादी हुई, तूने तेरे बीवी के साथ कुछ नहीं किया, अब कोई और कर रहा है तो तू बुरा क्यों मान रहा है, उसे करने देना यार, इसी को तो ओपन मैरिज कहते हैं मेरे दोस्त। सुमित कहता है ओपन मैरिज, मैं कुछ समझा नहीं। फिर राहुल उसे समझाता है कि ओपन मैरिज में पति पत्नी एक साथ रहते तो है, पर अपनी प्यास किसी और के साथ बुझाते हैं और उन्हें एक दूसरे से कोई प्रॉब्लम नहीं होती। तू भी ऐसा ही कर, भाभी को जहां अपनी प्यास बुझानी है उसे बुझाने दे और तू तेरा खुश रह। राहुल की ये बात सुनकर सुमित सोच में पड़ जाता है और ऑफिस से निकलकर घर की ओर चले जाता है। जैसे ही सुमित ऑफिस से घर पर आता है तो उसकी बीवी नीलू और उसकी माँ सुमित पर टूट पड़ते हैं। सुमित की माँ सुमित से कहती है ये लड़की दिन भर कुछ काम नहीं करती, दिन भर मोबाइल पर लगी रहती है, अपने कमरे का दरवाजा बंद करती है और मोबाइल पर किसी गैर मर्द से बातें करती है और ऊ आ की आवाजें निकालती है और घर का सारा काम मुझे ही करना पड़ता है। इस लड़की के चाल चलन कुछ ठीक नहीं है, ये सुनकर नीलू गुस्सा हो जाती है और कहती है, तेरे बेटे से कुछ नहीं होता, इसलिए मुझे ये सब करना पड़ता है। पहले अपने बेटे को देख, फिर मुझसे बात कर। ये सुनकर सुमित शर्म से अपना मुंह नीचे कर लेता है और उसकी माँ ये बात सुनकर चौंक जाती है और सुमित से कहती है, ये क्या बोल रही है ये लड़की? सुमित कहता है, बस करो, बहुत हो गया तुम दोनों का, अब दोनों भी चुपचाप बैठ जाओ और मेरी बात सुनो। पर वो दोनों रुकते नहीं और एक दूसरे के साथ झगड़े करते रहते हैं। फिर नीलू बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाती है और कहती है कि आज मैं सारा खेल खत्म ही कर देती हूँ, तुम्हारी माँ को मेरा यहाँ रहना बर्दाश्त नहीं हो रहा है, इससे अच्छा है कि मैं आज ही खुद को मार देती हूँ। और नीलू किचन में जाकर चाकू लेकर आती है और अपने गर्दन पर रखकर अपने आप को मारने की कोशिश करती है, पर सुमित उसे रोकने की कोशिश करता है तो सुमित की माँ सुमित से कहती है, मर जाने दे इस कलमुही को, ये दो टके की औरत है, ऐसी औरतें धंधा करती है धंधा। ये सुनकर नीलू की सटक जाती है और नीलू अपने सास को कहती है, बुढ़िया ज्यादा बात मत कर, तू ही धंधा करती होगी। ये सुनकर सुमित अपना आपा खो देता है और नीलू के ऊपर हाथ उठाता है तो नीलू अपने पति का हाथ पकड़कर हटा देती है और घर के बाहर चली जाती है और रोने लगती है और अपने मन ही मन में खुद से कहती है, राहुल मैंने अपने पति को छोड़ने का फैसला ले लिया है। और इसी के साथ एपिसोड 2 खत्म हो जाता है। तो दोस्तों ये थी kukoo की web series Sajni episode 2 की स्टोरी। अगर आप जानना चाहते हैं कि आगे क्या होने वाला है तो मैं आपके लिए एपिसोड 3 भी एक्सप्लेन कर दूंगा। अगर आपको मेरा स्टोरी एक्सप्लेन करना पसंद आता है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके रख दीजिए ताकि आने वाले स्टोरीज आपसे मिस ना हो।